तो कैसे हो O T G gang? O T G मतलब only talk गैंग। तो दोस्तों स्वागत करता हूँ मैं आप सबका अपने इस यूट्यूब के चैनल पे। और दोस्तों देख सकते हैं कि हमारा सबसे प्यारा और चहेता डिवाइस Redmi Y2 की डिवाइस में android 11 की सपोर्ट देखने को मिल गई, android 11 की अपडेट मिल गई है। आज की इस वीडियो में मैं आप सबको बताने वाला हूँ android 11 को कैसे हम लोग अपने फ़ोन में इंस्टॉल करेंगे। एक मैं अपना हैंड्स ऑन रिव्यू दूंगा कि android 11 में हमें क्या क्या देखने को मिलता है, और दोस्तों सारी जानकारी मैं आप लोगों को इसके बारे में दूंगा। इसके अलावा दोस्तों अगर आप लोग ये जानना चाहते हैं कि आपके फ़ोन में miui 12 की अपडेट कब मिलेगी, तो उसके ऊपर मैंने एक डिटेल वीडियो बनाया है जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप लोग उस वीडियो को ज़रूर चेकआउट करना। miui 12 की सारी इन्फॉर्मेशन मैंने उस वाले वीडियो में डाल रखा, सब कुछ दोस्तों मैंने निचोड़ के उस वाले वीडियो में बताया आप लोगों को। तो अगर आप लोग उस वीडियो को देखेंगे तो आप लोगों को सारी इन्फॉर्मेशन android 11 की miui 12 की देखने को मिल जाएगी। अब दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि मैं Redmi Y2 की डिवाइस यूज़ कर रहा हूँ, इसमें हमें MIUI 11.0.5.0 की अपडेट देखने को मिलती है। काफ़ी पुरानी अपडेट है, कई दिनों से, कई महीनों से, कई हफ्तों से हमें कोई भी अपडेट देखने को नहीं मिला है। लेकिन दोस्तों इसमें हमें miui 12 की अपडेट मिलेगी। अब दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप सबको android 11 वाले कस्टम रोम के बारे में बताने वाला हूँ। दोस्तों उससे पहले मैं आप लोगों को बता दूं, अगर आप लोग ये वेट कर रहे हैं कि हमारे फ़ोन में एंड्रॉयड 10 की भी सपोर्ट मिलेगी MIUI में, तो अगर आप लोग MIUI की रोम को अपने फ़ोन में यूज़ करना चाहते हैं तो मैं आपको बता दूं कि इसमें एंड्रॉयड 10 की अपडेट नहीं मिलेगी। एक अपडेट, एक मेजर अपडेट हमें मिलनी थी एंड्रॉयड 9 पाई की, जो हमें देखने को मिल गई है। इसके बाद दोस्तों हमें कोई भी एंड्रॉयड की अपडेट नहीं मिलेगी। अगर आप एंड्रॉयड के अपडेट को चाहते हैं, इंस्टॉल करना चाहते हैं android 11, 12 या जो भी अपकमिंग फीचर्स एंड्रॉयड की अपडेट आने वाली है, तो अगर वो लोग वो सारे एंड्रॉयड को अपग्रेड को अपने फ़ोन में यूज़ करना चाहते हैं तो आप लोगों को कस्टम रोम को यूज़ करना होगा, जो मैं अभी अपने फ़ोन में Derpfest वाली कस्टम रोम को यूज़ कर रहा हूँ। और दोस्तों इस रोम के सारे credit जाता है ysl के community, ysl के डेवलपर को, जिन्होंने दोस्तों इस कस्टम रोम को बनाया है। बनाने के बाद इसमें बहुत से नए फीचर्स देखने को मिल जाती है, सारे फंक्शन हमारे डिवाइस में अच्छी तरीके से काम करता है। अब दोस्तों मैं आप लोगों को बताऊंगा इसे कैसे अपने फ़ोन में इंस्टॉल करना है। दोस्तों इसे इंस्टॉल करने के लिए सबसे पहली कंडीशन है कि आपके डिवाइस की बूट लोड अनलॉक होना चाहिए, आपके फ़ोन में Custom Recovery इंस्टॉल होना चाहिए। Custom Recovery इंस्टॉल करना चाहते हो लेकिन आपके पास पीसी नहीं है दोस्तों, तो मैंने आप लोगों को मोबाइल वाला मेथड ही बताया है। आप लोग मोबाइल वाले मेथड की मदद से भी अपने फ़ोन में कस्टम रोम को, Custom Recovery को इंस्टॉल कर सकते हैं। तो वाली वीडियो को जरूर चेकआउट करना। और दोस्तों जैसे हम लोग Custom Recovery में बूट कर जाएंगे तो सबसे पहला काम हमारा यहाँ पर कुछ पार्टीशन देखने को मिलता है, उन सारे पार्टीशन को हम लोग यहाँ पर सिलेक्ट करके वाइप कर देंगे। आप लोग भी सेम पार्टीशन को सिलेक्ट करना जो मैंने यहाँ पर सिलेक्ट किया, और मैं यहाँ पर पिच ब्लैक वाली रिकवरी को यूज़ कर रहा हूँ। आप लोग पिच ब्लैक रिकवरी या फिर कोई भी सपोर्टेड रिकवरी को यूज़ कर सकते हैं। अब दोस्तों जैसे ये वाले पार्टीशन यहाँ पर हमारा वाइप हो जाए, दूसरा काम हमारा है कि जो Derpfest वाली जिप फाइल है जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे चुका हूँ, वहाँ से जाकर दोस्तों आप फाइल को डाउनलोड कर लेना। आपके फ़ोन में ये वाली फाइल सेव हो जाएगी Derpfest की ysl 11 यानी android 11 वाली कस्टम रोम की ये जिप फाइल आपके फ़ोन में सेव हो रहेगी। सिंपली आपको इस वाले फाइल को यहाँ पर चूज़ करके यहाँ से स्वाइप टू कन्फर्म फ्लैश कर लेना है। कन्फर्म फ्लैश करने के बाद दोस्तों थोड़ा सा टाइम लेगा रोम फ्लैश होने में, तो आप लोग पैसे रखेंगे, कुछ देर के बाद आपके फ़ोन में ये तुरंत रोम आपके फ़ोन में इंस्टॉल हो जाएगा। और दोस्तों जैसे ये रोम आपके फ़ोन में इंस्टॉल होगा, आपको अपने फ़ोन को रिबूट करना है, सेटअप करना है, और उसके बाद android 11 के सारे फीचर्स को आप लोग यूज़ कर सकते हैं।
गाइज इस वीडियो में मैं आप लोगों को सिर्फ इंस्टॉलेशन प्रोसेस में आपको बता रहा हूँ, बाकी इसकी एक डिटेल रिव्यू आप लोगों को जल्दी हमारे चैनल पर देखने को मिल जाएगी। तो देख सकते हैं हम लोग यहाँ पर android 11 की कस्टम रोम पर बूट कर चुके हैं। आप लोग भी सिंपली अपने फ़ोन में इस रोम को फ्लैश करने के बाद, जिप को फ्लैश करने के बाद बूट करके सेटअप वगैरह कंप्लीट कर देंगे। और दोस्तों सेटअप कंप्लीट करने के बाद हमारे फ़ोन में फाइनली Derpfest की YSL वाली android 11 की कस्टम रोम यहाँ पर इंस्टॉल हो जाती है। और दोस्तों इस android 11 वाली कस्टम रोम में तो बहुत कुछ देखने को मिल जाती है। सारे android 11 की हमें ट्रिक्स देखने को मिल जाती है, जैसे फुल स्क्रीन जैसे कि सपोर्ट देखने को मिल जाती है, बैक जैसे की सपोर्ट देखने को मिल जाती है। इवन दोस्तों हमें कैमरा में वाटर मार्क की भी सपोर्ट देखने को मिल जाती है, जो हमें MIUI के ऑफिशियल में देखने को नहीं मिलता, लेकिन इसमें देखने को मिल जाती है। देख सकते हैं Derpfest की YSL 11 वाली कस्टम रोम आपको देखने को मिल जाती है। और दोस्तों कस्टम रोम की सपोर्ट की वजह से हमारे इस फ़ोन में android 11 के भी सपोर्ट मिल जाती है। और दोस्तों अगर मैं आप लोगों को अपना फर्स्ट Impression दे दूँ दोस्तों तो, तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा, काफ़ी स्मूथ मुझे इस रोम में देखने को मिला है। बाकी दोस्तों इसकी टेस्टिंग अभी पूरी नहीं हुई है, टेस्टिंग इसकी कंप्लीट होगी। और इस रोम के अलावा कोई भी डाउट हो, इस रोम के ऊपर आप लोगों को कोई भी सवाल हो तो कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। आप लोग कमेंट करेंगे तो आप लोगों को आपके सवालों का जवाब अगले वीडियो में ज़रूर देखने को मिलेगा। इस वजह से दोस्तों कमेंट करते रहना। बाकी डाउनलोड लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे चुका हूँ। Custom Recovery आपके फ़ोन में मैंडेट है, बूट लोड अनलॉक होना चाहिए और उस Custom Recovery की मदद से आप लोग अपने फ़ोन में इस android 11 वाले कस्टम रोम को अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर सकते हैं। बाकी दोस्तों जैसा कि मैंने आप लोग बताया कि जो मेरा फर्स्ट हैंड हैंड्स ऑन है वो मुझे काफ़ी अच्छा लगा, काफ़ी स्मूथ लगा। देख सकते हैं कैमरा की क्वालिटी अगर पहले लुक में बात करें दोस्तों तो काफ़ी अच्छी कैमरा क्वालिटी देखने को मिल जाती है। और यहाँ पर देख सकते हैं हमें वाटर मार्क के भी सपोर्ट देखने को मिल जाती है, जो हमारे MIUI की ऑफिशियल रोम में देखने को नहीं मिलती। और ना ही MIUI के ऑफिशियल रोम में हमें एंड्रॉयड 10 या फिर उसके ऊपर कोई भी एंड्रॉयड की अपडेट मिलेगी। तो अगर आप लोग एंड्रॉयड की अपडेट को चाहते हैं कस्टम रोम को ज़रूर यूज़ करना। और android 11 की इस कस्टम रोम की रिव्यू आप लोगों को जल्दी मिलेगी, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबा देना, क्योंकि आप लोगों को यहाँ पर सब कुछ।